नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल PKGURUJee में। आज के अपने इस वीडियो में हम विज्ञान से संबंधित कुछ प्रश्नों का डिस्कस करेंगे। तो जिन प्रश्नों की हम यहाँ बात करेंगे चलिए उनको देख लेते हैं। तो इसमें जो हमारा सबसे पहला प्रश्न है कि निम्न में से कौन ऊष्मा का सबसे अधिक कुचालक है। हमें बताना है कि ऊष्मा का सबसे अधिक कुचालक कौन है। ठीक है, ऑप्शन ए तांबा, ऑप्शन बी सीसा, ऑप्शन सी पारा और ऑप्शन डी जस्ता। तो इसका जो सही आंसर है वह है पारा, यानी ऊष्मा का जो सबसे ज्यादा कुचालक है वो है पारा। आगे बात करेंगे कि कोई भी ऐसा पदार्थ जिससे विद्युत धारा या ऊष्मा प्रवाहित ना हो उसे हम कुचालक कहते हैं। ठीक है, जैसे लकड़ी, कांच इत्यादि। सभी धातुएं जो हैं ऊष्मा की चालक होती हैं, लेकिन अन्य धातुओं की तुलना में जो सीसा या पारा है यह ऊष्मा की चालकता इसकी कम होती है। ठीक है, सीसा और पारा की कम होती है, लेकिन जो लेड यानी कि पारा है इसकी सीसा की होती है चौंतीस दशमलव सात, जबकि पारा की होती है आठ दशमलव इकतीस, यानी सबसे जो कम होती है वह होती है पारा की। इसलिए इसका आंसर हमने पारा लगाया। फिर पारा के बाद होती है लेड यानी सीसा की, जो कि चौंतीस दशमलव सात होती है। आगे बढ़ेंगे कि निम्नलिखित लौह अयस्कों में बैलाडिला में किसका खनन होता है। ठीक है, हमें बताना है कि बैलाडिला लोहे की खदान है, इसमें किस अयस्क का खनन होता है, ये हमें बताना है। Option A haematite, option B siderite, option C limonite और ऑप्शन डी मैग्नेटाइट। तो इसका जो सही आंसर है वह है हेमेटाइट, यानी बैलाडिला जो खदान है उसमें हेमेटाइट खनन का उत्खनन होता है, जो कि लोहे का अयस्क है। आगे बढ़ेंगे कि जो बैलाडिला खान है यह छत्तीसगढ़ के दंतेवाड़ा जिले में स्थित है और यहाँ पर हेमेटाइट लोहे अयस्क का खनन किया जाता है। हेमेटाइट जो है उच्च गुणवत्ता वाला लोहे अयस्क है और यह जो मुख्य रूप से छत्तीसगढ़, झारखंड, ओडिशा, असम, बिहार आदि राज्यों में यह पाया जाता है। और जो कम गुणवत्ता वाला होता है लोहे अयस्क वो है मैग्नेटाइट, जो कि गोवा, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, केरल और तमिलनाडु में मिलता है। आगे बढ़ेंगे कि एल्यूमिनियम बनाने के लिए कौन से मुख्य खनिज का प्रयोग होता है। ठीक है, हमें बताना है कि एल्यूमिनियम बनाने के लिए किस खनिज का प्रयोग होता है, ये हमें बताना है। Option A bauxite, option B haematite, option C lignite और ऑप्शन डी मैग्नेटाइट। तो इसका जो सही आंसर है वह है बॉक्साइट, यानी एल्यूमिनियम बनाने के लिए बॉक्साइट खनिज या अयस्क का प्रयोग होता है।
आगे बढ़ेंगे कि जो बॉक्साइट है यह एल्यूमिनियम का मुख्य अयस्क है, ठीक है, जो एल्यूमिनियम के जल योजित ऑक्साइड के रूप में पाया जाता है। यह प्रधानतया गिब्साइट, बोहोसाइट और डायस्पोर का सम्मिलित रूप है। ये सबसे पहले दक्षिणी फ्रांस के लेस बॉक्स नामक स्थल पर पाया गया था, इसलिए इसका नाम क्या कर दिया, बॉक्साइट कर दिया, ठीक है। और एल्यूमिनियम धातु का जो निष्कर्षण है बॉक्साइट अयस्क से विद्युत अपघटन विधि द्वारा किया जाता है। आगे बढ़ेंगे कि निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है। ये हमें बताना है कि इसमें से कौन सा युग्म जो है वह सुमेलित नहीं है। नहीं है, इस पे आपको ध्यान रखना है नहीं पर। Option A aluminium bauxite, option B copper cinnabar, option C zinc calamine और ऑप्शन डी आयरन हेमेटाइट। तो इसका जो सही आंसर है वह है कॉपर, यानी कॉपर जो है सिनेबार का अयस्क नहीं है, ठीक है। कॉपर का सिनेबार जो है वह अयस्क नहीं है, जबकि एल्यूमिनियम का बॉक्साइट है, जिंक का कैलामाइन है और आयरन का हेमेटाइट है। आगे बढ़ेंगे कि सही सुमेलन जो है वो एल्यूमिनियम का बॉक्साइट, तांबा का क्यूपराइट है, ठीक है, और जिंक का है कैलामाइन, पारा का है सिनेबार और आयरन का है हेमेटाइट, ठीक है। तो ये सही सुमेलन है। आगे बढ़ेंगे कि निम्नलिखित में से जल से हल्का क्या होता है, ठीक है, जल से हल्का हमें बताना है, जल से हल्का क्या होता है। Option A aluminium, option B sodium, option C magnesium और ऑप्शन डी मैग्नीज। तो इसका जो सही आंसर है वह है सोडियम, यानी जल से जो हल्का होता है वह होता है सोडियम, ठीक है। तो सोडियम का जो आपेक्षिक घनत्व है वह 0.97 होता है और जल सा हो, जल से हल्का होने के कारण यह जल पर तैरने लगता है, ठीक है। और सोडियम का जो फॉर्मूला होता है वह होता है Na। आगे बढ़ेंगे कि निम्नलिखित में से किसका गलनांक सबसे उच्च होता है, ठीक है, हमें अब यहाँ बताना है गलनांक, और क्या बताना है सबसे उच्च। Option A boron, option B लोहा, ऑप्शन सी सिलिकॉन और ऑप्शन डी एल्यूमिनियम। तो इसका जो सही आंसर है वह है बोरोन, यानी बोरोन का जो गलनांक होता है वो सबसे अधिक होता है। आगे बढ़ेंगे कि किसी ठोस पदार्थ का गलनांक वह तापमान होता है जिस पर वह अपनी ठोस अवस्था से पिघलकर द्रव अवस्था में पहुंच जाता है। गलनांक पर ठोस और द्रव प्रावस्था जो होती है वह साम्यावस्था में होती है। बोरन का गलनांक है चौबीस तिरपन, एल्यूमिनियम का है नौ सौ तैंतीस, सिलिकॉन का है सोलह सौ तिरानवे।
और लोहे का है 1808। तो इसलिए जो बोरॉन है इसका सबसे ज्यादा गलनांक होता है। आगे बढ़ेंगे कि डॉक्टर, कलाकार व मूर्तिकार कैल्शियम सल्फेट का उपयोग करते हैं जिसका लोकप्रिय नाम क्या है। ठीक है, डॉक्टर, कलाकार और मूर्तिकार कैल्शियम सल्फेट का यूज करते हैं, तो हमें बताना है कि इसका जो लोकप्रिय नाम है वह क्या है। ऑप्शन ए कल्ली का चूना अथवा अनबुझा चूना, ऑप्शन बी चूना पत्थर, ऑप्शन सी ब्लीचिंग पाउडर और option D plaster of Paris. तो इसका जो सही आंसर है वह है option number D plaster of Paris. आगे बढ़ेंगे कि अर्ध जल योजित कैल्शियम सल्फेट को सामान्यतः प्लास्टर ऑफ पेरिस कहते हैं। यह सफेद चूर्ण है और इसका उपयोग शल्य क्रिया में पट्टियों के रूप में होता है। इससे मूर्तियां तथा मूर्तियों के सांचे भी बनाए जाते हैं। आगे बढ़ेंगे कि निम्नलिखित में से कौन सी मिश्र धातु नहीं है। यह हमें बताना है कि मिश्र धातु कौन सी नहीं है। ऑप्शन ए स्टील, ऑप्शन बी पीतल, ऑप्शन सी ब्रॉन्ज और ऑप्शन डी तांबा। तो इसका जो सही आंसर है वह है तांबा, यानी तांबा जो है वह धातु है, जबकि स्टील, पीतल और ब्रॉन्ज ये तीनों मिश्र धातुएं हैं। आगे बढ़ेंगे कि तांबा तत्व मुक्त तथा संयुक्त दोनों अवस्था में पाया जाता है। यह संयुक्त अवस्था में अयस्कों के रूप में पाया जाता है। इसका प्रयोग विभिन्न प्रकार की मिश्र धातुओं के निर्माण में होता है, जबकि पीतल, ब्रॉन्ज और स्टील मिश्र धातुएं हैं। आगे बढ़ेंगे कि जस्तेदार लोहे की चादरें जंग से बची रहती हैं क्योंकि उनमें निम्नलिखित की परत विद्यमान होती है। ऑप्शन ए सीसा, option B chromium, option C यशद और ऑप्शन डी बंग। तो इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर सी यशद। ठीक है, जो लोहे की चादरें होती हैं उसमें हम यशद लेपन कर देते हैं, इससे उसमें जंग नहीं लगता है। ठीक है, तो जस जस्ता अथवा यशद एक तत्व होता है जिसका उपयोग लोहे के प्रतिक्षरण में किया जाता है। जस्तीकृत जो लोहा है वह पानी, साबुन के विलयन, पेट्रोल और खनिज तेलों के प्रभाव को सह सकता है और लोहे को जंगरोधी बनाने के लिए उस पर जस्ते की पॉलिश की जाती है और इस प्रक्रिया को कहते हैं गैल्वेनाइजेशन। आगे बढ़ेंगे कि किस धातु से बनाई मिश्र धातु को हवाई जहाज <clears throat> किस धातु से बनाई हुई मिश्र धातु को हवाई जहाज तथा रेल के डिब्बे में पुर्जों के काम में लिया जाता है। ऑप्शन ए तांबा, ऑप्शन बी लोहा, ऑप्शन सी एल्यूमिनियम और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर है वह है एल्यूमिनियम। ठीक है, तो एल्यूमिनियम धातु जो है तांबे और लोहे की तुलना में हल्की होती है, इसलिए इसका प्रयोग विशेषतः हवाई जहाज एवं रेल डिब्बों के पुर्जे बनाने में किया जाता है और एल्यूमिनियम में जो है वह जंग नहीं लगता है।
Thank you दोस्तों, इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।